भारत ये क्रिशे प्रधान देश है और क्रिशे में अपना योगदान देने वाले गाए बैलो को विशेश रूप से पूझा जाता है महरास्ट्र में पोले पर्फ का विशेश महत्व होता है या दो तरीके से मनाय जाता है बड़ा पोला और छोटा पोला बड़े पोले में जीविद बैलो को सजा कर उनकी पूझा अर्चना की जाती है तो वहीं छोटे पोले में बच्चे लकडी के बैलो से खेलते हैं और उनकी घर गर जाकर पूझा अर्चना करवा कर कुछ गिफ्ट प्राप्त करते हैं भारतिये क्रिशी आई का मुख्य स्त्रोथ है और जादतर किसानों की खेती के लिए बैलो का प्रियोग किया जाता है इसलिए किसान पशों के पुझा अराधना इवं उनको धन्यवाद देने के लिए इस तहवार को मनाते हैं पूला दो तरीके से मनाय जाता है बड़ा पूला इवं छोटा पूला बड़े पूले में बैलो को सजा कर उनकी पूझा की जाती है जबकि छोटे पूले में बच्चे खिलोने के बैल महले और पडोस में घर गर ले जाते हैं और बदले में उन्हें कुछ पैसे या गिफ्ट भी दिये जाते हैं आज के दिन बैल दोड प्रतियोगिता का भी आयोजन किया जाता है पूला पर्फ पर शहर से लेकर गाव तक धूम रहती है इस दोरान जगजगब बैलों की पूझा अर्चना की जाती है गाव के किसान भाई सुबे से ही बैलों को नहला धुला कर उनकी फीधी विधान से पूझा अर्चना करते हैं इसके बाद घरों में बने पकवान भी बैलों को खिलाए जाते हैं इस दिन मिठी और लकडी से बने बैल भी चलाने की परंपरा है आपको बता दे कि पोले का तहवार हर इनसान को जानवरों का सम्मान करना सिखाता है जैसे जैसे ये देवार आने लगता है सभी लोग मेहनती किसानों को हैपी पोला कहकर मुबारक बाद देने लगते हैं इन्बिसे नियूज के लिए बिरो रिपोर्ट रुपा पंडित